हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ प्रेंग का यादव आज आपके लिए बहुत बड़ी न्यूज है आप काफी टाइम से हर्याने ससी क्लर्क की रिजल्ट का वेट कर रहे थे आज फाइनली हर्याने ससी क्लर्क का रिजल्ट डिकलेर हो चुका है तो जिन भी स्टुडेंट्स ने एक्जाम दिया था जो भी स्टुडेंट्स इतने टाइम से वेट कर रहे थे केंपेइन में हिशा ले रहे थे उन सब के लिए बहुत बड़ी न्यूज है आप अपने रिजल्ट देख सकते है पूरा रिजल्ट आपका अनौन्स हो चुका है और जितना एक्सपेक्ट किया था कटोफ आपकी उतनी ही गई है ठीक है तो मैं डिरेकली बात करती हूँ दे टेग्री था उसका फर्स्ट वन के टेग्री थी उसके तो यह जो रिजल्ट एनौन्स किया गया है देखें टॉटल पोस्ट कितनी थी 4798 पोस्ट इसके अंदर यह टॉटल सेलेक्शन है जनरल का 1820 पोस्ट थी तो यह डॉल नंबर वाइज आपकी लिस्ट दी गई है तो ज यह टोटल इसके बाद मैं बात करूंकि कि कितनी कटो गई है नेक्स जो आपकी ऐसी है ऐसी केंदर टोटल 797 39 पोस्ट थी और ऐसी की जो कट अओ गई है वो आपके 69 कट अओ गई है ऐसे ही नेक्स्ट यहादि हम बात करें आप BCA की तो BCA में टोटल 521 पोस्टी ठी टॉट अब नेक्स्ट यदि में बात करूँ BCB की तो BCB के अंदर टोटल 334 पोस्ट थी 334 स्टुडेंट्स का सेलेक्शन हुआ है और जो कट अफ गई है वो गई है आपकी 65 next AWS की यदि बात की जाए तो 375 पोस्ट थी 375 स्टुडेंट्स का सेलेक्शन हुआ है sorry 391 पोस्ट है और 391 स्टुडेंट्स का सेलेक्शन हुआ है अलगले केटेग्री से है और टोटल जो कट अफ गई है वो गई है आपकी 67 एक सर्विसमें जनरल की बात की जाए तो 336 पोस्ट है और कट ओफ गई है 66 एक सर्विसमें एसी की बात की जाए तो 108 पोस्ट थी और कट ओफ गई है एसम डिसेबल की 35 और सेल्फ की 52 यसी एक सर्विसमें ब habits की जाए तो 108 पोस्ट थी और टोटल इसकी कट ओफ गई है 33 काफी कम कट ओफ गई है अगर मैं BCB 2 की बात कर एक सर्विसमें में तो 125 पोस्ट थी और डिसेबल का हुआ है 35 में दिसेल्फ का हुआ है 46 सिक्स कट ओफ अगर ऑच की बात की जाए तो एसम डिसेबल का 23 और एक सर्विसमें सेल्थ की कट ओफ गई है 53 एचर्च की बात की जाए तो 39 स्टुडेंट्स का सेलेक्शन हुआ है और 62 इसकी कट ओफ गई है वी एच में 52 कट ओफ गई है और जो रिटेन एक्जाम था आप आने थे तो जो एक्जाम का पर फाइनली रिजल्ट अनौन्स किया गया है वह 100 मार्च में किया घर है और यह रात को बारे बजे रिजल्ट आपका अनौन्स के आगया है तो जिन भी स्टुडेंट्स का सिलेक्शन हुआ है उनको हार्टली क्वर्चुलेशन उनके लिए अ बहुत बड़ा खुसी का दिन है और जिन भी स्टुदेंट्स का सेलेक्शन नहीं हुआ जिनका नाम नहीं आया है वो भी उनके लिए all the best क्योंकि next जो एक्जाम होंगे उनमें उनका सेलेक्शन हो जाएगा ठीक है ओके थैंक्यू फ्रेंड्स